अब mobile phone lie along the principal axis. ये देखिए एक प्रिंसिपल एक्सिस है, यहाँ पे कोई भी फ़ोन जो है जो लिखा हुआ है यहाँ पे lie along the principal axis, यानी कि इस तरह से लिटाल के प्रिंसिपल एक्सिस पे कोई फ़ोन रखा हुआ है concave mirror के सामने, जैसे कि फिगर में दिखाया है। <clears throat> शो बाय सुटेबल diagram. और इसकी यहाँ पे इमेज भी बनाई है, द फॉर्मेशन ऑफ इमेज। इस मोबाइल की यहाँ पे इन्होंने इमेज बनाई है इस mirror के द्वारा। Explain why the magnification is not uniform. आपको ये एक्सप्लेन करना है कि जो magnification है वो uniform क्यों नहीं है। Uniform का मतलब एक जैसा क्यों नहीं है। It mean देखिए कहीं पर इसका magnification बहुत ज़्यादा है, कहीं पर कम है और कहीं पर बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो uniform है वो एक जैसा magnification नहीं हो रहा है, सब तरफ से इमेज एक जैसी इंक्रीज नहीं हो रही है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हो रही है। क्यों? फिर ये पूछा गया, इसको मैं बात को बताता हूँ, पहले मैं यहाँ तक बताता हूँ कि explain why the magnification not uniform क्यों नहीं हो रहा है। देखिए इसको करने के लिए <clears throat> आपको ध्यान होगा कि आपने छह diagram बनाए थे concave mirror के सामने। अगर हम ऑब्जेक्ट को डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे रखते हैं तो उसकी इमेज क्या बनती है, डिफरेंट। तो मैं पहले उन diagram को रिमाइंड कराता हूँ क्योंकि वो उसी इसी से ही वो क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो देखिए पहला diagram था कि अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे बनती है तो आपकी इमेज कहाँ बनती थी, फोकस पे, ये आपको ध्यान होगा। दूसरा diagram था कि अगर आपकी आपका ऑब्जेक्ट अगर कहाँ प्लेस है, beyond the centre of curvature के पीछे रखा हुआ है, तो आपकी इमेज कहाँ बनती है, सी और पी के बीच में बनती है। कैसी, एक तो इन्वर्टेड बनती है और सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे क्वेश्चन के लिए कि वो स्मॉलर बन रही है। अगर ऑब्जेक्ट सी के इधर है तो इमेज हमेशा छोटी बन रही है। फिर अगली बार में क्या करा हमने, ऑब्जेक्ट को हमने रखा सेंटर कर्वेचर पे, तो सेंटर कर्वेचर पे रखने पे इमेज बिल्कुल सेम साइज की बनती है ऑब्जेक्ट के बराबर की और इन्वर्टेड बनती है। और जब हमने इसको सेंटर कर्वेचर के आगे रखा, सेंटर कर्वेचर के आगे हमने ऑब्जेक्ट को रखा, देखिए ऑब्जेक्ट पहले हमारा इन्फिनिटी पे है, फिर सी जो पॉइंट है हमारा उसके लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में है, और इसमें जो ऑब्जेक्ट है बिल्कुल वो सेंटर पे आ गया, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट कहाँ है, सेंटर के राइट में आ गया। तो जैसे ही सेंटर के राइट में आता है तो इमेज इन्वर्टेड होती है और साथ के साथ इनलार्ज होना शुरू हो जाती है। अब इसके आगे के दो पॉइंट है उसको बनाने की ज़रूरत नहीं है। उन दोनों केस में क्या बच्चों है यहाँ पे कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को मैं आगे रखते जाऊँगा तो इमेज क्या होती जाएगी, इन्वर्टेड होती जाएगी और साथ के साथ इनलार्ज होती जाएगी, और एक इमेज लास्ट में सीधी बनती है जो कि इरेक्ट होती है।
अब आप देखिए इस, इसको समझाने का मेरा क्या पर्पस था। देखिए इस मोबाइल का जो बीसी पार्ट है वो इस concave mirror के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे अगर सेंटर कर्वेचर की बात करें तो जितना साइज ऑब्जेक्ट का है उतना ही साइज इमेज का है। तो इस हिसाब से जितना पार्ट बीसी है उसकी इमेज का जो नीचे वाला पार्ट बन रहा है वो दोनों आपस में क्या होगा बच्चों, इक्वल होगा। क्यों इक्वल है? क्योंकि ये वाला पार्ट जो है मोबाइल का वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे लाई कर रहा है। अब मोबाइल के जो अदर पार्ट है वो सेंटर कर्वेचर से इधर की तरफ चल रहे हैं, यानी कि ये वाला केस ऑब्जेक्ट कहाँ चल रहा है आपका, इधर। और जैसे ही इधर चलना स्टार्ट होंगे इमेज क्या होती जाएगी बच्चों, लगातार इंक्रीज होती जाएगी और इन्वर्टेड रहेगी। तो देखिए जैसे कि मैं एक पार्ट यहाँ पे ये वाला ले लूँ तो इसका जो इमेज बनेगी वो लगभग आपकी ये वाली आ जाएगी, और लास्ट वाले की अगर ले लूँ तो ये आपकी इस तरह से इन्वर्टेड इमेज आ जाएगी। तो ये डिफरेंट डिफरेंट पार्ट जो मोबाइल के हैं वो concave mirror के डिफरेंट पोजीशन पे रख रहे हैं, जिसके कारण हर बार इमेज का जो साइज है वो बदल जा रहा है। सेंटर कर्वेचर पे रखने पे बस सेम है, बाकी में धीरे धीरे क्या होता जा रहा है बच्चों, इंक्रीज होता जा रहा है। तो इस तरह से इसका जो magnification हो रहा है, मतलब इमेज जो बन रही है वो uniform नहीं है। तो I think ये वाला पार्ट आपको अब समझ में आ गया होगा। अब मैं ये बात करूंगा, will the distortion of the image depend upon location of the phone with respect to mirror. क्या जो distortion हो रहा है, distortion का मतलब जो इमेज टेढ़ी मेढ़ी बन रही है, कहीं छोटी कहीं ज़्यादा बन रही है, वो किस पे डिपेंड कर रहा है, लोकेशन ऑफ द phone की डिपेंड कर रहा है। बिल्कुल सही बात है, लोकेशन पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि इसका हर पॉइंट mirror के सामने अलग-अलग पोजीशन पे बन रहा है, इसलिए ये उसकी पे भी डिपेंड कर रहा है उसका distortion होना। चलिए मैं इसको आंसर एक लिख के दिखाता हूँ कैसे लिखना है आपको पेपर में, एग्जाम में। ये कुछ भी आपको diagram नहीं बनाने थे, ये सिर्फ मैंने आपको रिमाइंड कराने के लिए diagram बनाए हैं। <clears throat> देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, the magnification is not uniform. Magnification uniform नहीं है because different part of the phone lie at different point on the principal axis. इस फोन के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है वो प्रिंसिपल एक्सिस के डिफरेंट जगह पर लाई कर रहे हैं। The part of the phone lie C will form same image. जो पार्ट, जैसे कि मैंने बताया था, जो पार्ट सी पे लाई कर रहा है, जैसे कि बी सी, ये बी डैश सी जो है वो दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। ये मैंने लिख रखा है। सी वाले पे जो फोन का पार्ट लाई करेगा वो सेम इमेज बनाएगा। क्यों? क्योंकि सेंटर पे रखी इमेज ऑब्जेक्ट जो रखा जाता है वो सेम साइज का बनता है। The part lie between F and C. अब देखिए इसका जो अदर पार्ट है मोबाइल के वो कहाँ पे लाई कर रहे हैं, अदर पार्ट सी और एफ के बीच में लाई कर रहे हैं, और ये सी और एफ के बीच का मतलब इधर की तरफ चल रहे हैं हम। तो इमेज कैसी बनना शुरू हो जाएगी, पड़ी। तो पार्ट लाई सी और एफ will enlarge image बनाएंगे, वो भी कहाँ पे, बियॉन्ड सी, बियॉन्ड का मतलब इधर की तरफ।
As a as image is not uniform तो वी सी डिस्ट्रॉयड इमेज। इस तरह से हमें इमेज क्या हो रही है, डिस्ट्रॉय दिखाई पड़ी है। तो पूछ रहा था कि डिस्टॉर्शन हो रहा है इमेज का, वो भी हो रहा है क्योंकि लोकेशन उस पर डिपेंड कर रहा है। आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा।